आप डेली अपना Samsung फ़ोन को यूज़ करते करते देखते हैं कि आपको दिन में दो बार आपके फ़ोन को चार्ज करना पड़ता है, क्योंकि इसमें battery backup आपको एकदम भी अच्छा नहीं मिलता। खासतौर से आप S21 FE या फिर S23 FE के बारे में बात करें तो आपका फ़ोन अननेसेसरीली हीट होता है और उसके साथ साथ battery backup भी आपको एकदम अच्छा नहीं मिलता है। और S21 FE के बात करें तो आपको अगस्त का जो अपडेट मिला है, इस अपडेट में आपको battery backup में थोड़ा सा सुधार देखने को मिला है, बट वो सफिशियंट नहीं है। फिर भी आपका फ़ोन हीट होता है और उसके साथ साथ आपका फ़ोन में battery backup नहीं मिलता है। तो मैं आपको इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स बताऊंगा जिसको आप अगर ऑफ कर देंगे तो आपका फ़ोन का battery backup में आप इम्प्रूवमेंट देखेंगे और उसके साथ साथ आपका फ़ोन हीट भी नहीं होगा। और सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि आपको कोई भी फीचर लॉस नहीं होगा ये सारा सेटिंग्स को आप अगर ऑफ करेंगे तो, क्योंकि ये जो सेटिंग्स है ये सारा अनयूज सेटिंग्स है, तो इसको आप अगर ऑफ कर देंगे तो आपके फ़ोन का कोई भी फीचर्स इसमें आप यूज़ नहीं कर पाएंगे, ऐसा नहीं होगा। तो सबसे पहला जो सेटिंग है, तो आप सेटिंग के अंदर चले जाइए और जाने के बाद आप यहाँ पे गूगल के ऊपर टैप कीजिए और टैप करने के बाद आपको ऑल सर्विसेज के अंदर जाना है और आपको यहाँ से डिवाइस एंड शेयरिंग के ऊपर टैप करना है। तो उसके बाद आपको डिवाइस के ऊपर टैप करना है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो ये गूगल ये near by sharing device always search करता है। तो आप अगर नियर बाई शेयर को यूज़ करके कोई भी डेटा आप शेयर करना चाहते हैं तो आपको ब्लूटूथ और वाईफाई को ऑन करना होता है। बट ये जो गूगल का सर्विस है ये क्या करता है कि आपके डिवाइस में वाईफाई और ब्लूटूथ दोनों ऑफ रहते हुए भी ये नियर बाई डिवाइस को सर्च करता है। तो इसको आपको ऑफ कर देना है। और नेक्स्ट सेटिंग हमारा जो ऑफ करना है वो नियर बाई शेयर रिलेटेड ही है। तो आपको कनेक्शंस के अंदर जाना है और आपको यहाँ पे मोर कनेक्शन सेटिंग्स के ऊपर टैप करना है। तो आपको यहाँ पे नियर बाई डिवाइस स्कैनिंग यहाँ पर भी आपको ऑन दिखाई देगा, तो आपको इसके ऊपर टैप करना है। और टैप करने के बाद आपको यहाँ पे साफ दिखाई देगा कि your phone will scan device even when your Bluetooth is turn off. मतलब आपका अगर ब्लूटूथ ऑफ भी है तो भी ये नियर बाई डिवाइस को स्कैन करेगा। तो ये अननेसेसरीली आपका बैकग्राउंड में ब्लूटूथ में सर्च करता रहता है, तो आपका battery इसमें ड्रेन होता है और आपका फ़ोन हीट भी होता है। तो इसको आपको ऑफ कर देना है। क्या आपको पता है कि आपका Samsung Mobile हर वक्त किसी ना किसी प्रिंटर को सर्च करता रहता है? जी हाँ दोस्तों, ये सच है, बट आपको उसको ऑफ करना है क्योंकि हर वक्त तो आप प्रिंट करते नहीं। आप अगर ट्रैवल कर रहे हैं तो आपको प्रिंटिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो आपको ये जो प्रिंटर का सेटिंग है इसको भी ऑफ कर देना है। तो इसका सेटिंग्स आपको कनेक्शंस में ही मिलेगा। आपको मोर कनेक्शन सेटिंग्स के अंदर जाना है और यहाँ पे प्रिंटिंग के ऊपर टैप करना है। तो आप अगर डिफ़ॉल्ट प्रिंट सर्विस के ऊपर टैप करेंगे तो आप देख सकते हैं कि हर वक्त ये किसी ना किसी प्रिंटर को सर्च करता ही रहता है। तो आपका वाईफाई और ब्लूटूथ इसमें हमेशा काम करता रहता है। तो आपके मोबाइल का battery इसमें ड्रेन होता है और उसके साथ साथ आपका फ़ोन हीट भी होता है। तो इसको आप अगर ऑफ कर देंगे तो आपका फ़ोन का battery drain भी नहीं होगा और हीट भी नहीं होगा। तो इसको भी आप ऑफ कर दीजिए। वन you आई 6.1 में एक आपको बहुत ही अच्छा फीचर मिला था कैमरा शेयरिंग का।
तो आपका डिवाइस का कैमरा को आप यूज़ करके अपना टैब या फिर गैलेक्सी बुक में आप अपनी फ़ोन को एज ए वेबकैम यूज़ कर सकते हैं। तो ये तो बहुत ही अच्छा फीचर है, बट मैक्सिमम लोगों के पास फ़ोन और टैबलेट एक साथ अवेलेबल नहीं होता है। जैसे कि मेरे पास कोई टैबलेट नहीं है तो मेरा ये जो फीचर है ये किसी काम का नहीं है। तो आपके पास भी अगर टैबलेट नहीं है, आप कैमरा शेयरिंग का फीचर यूज़ नहीं करते हैं तो आपको इसको battery saving के लिए ऑफ कर देना है। तो ये फीचर अगर ऑन रहेगा तो आपका मोबाइल हर वक्त किसी ना किसी टैबलेट को सर्च करता ही रहेगा, क्योंकि इसमें कैमरा शेयरिंग का फीचर ऑन किया हुआ है। तो इसको आप अगर ऑफ कर देंगे तो आपका battery भी बचेगा और उसके साथ साथ फ़ोन भी हीट नहीं होगा। और यहाँ पर ही आपको एक और सेटिंग मिलता है, continue apps on other device. तो मोस्ट ऑफ द पीपल के पास क्या होता है कि दो Samsung फ़ोन एक साथ नहीं रहता है, हर किसी के पास एक ही Samsung फ़ोन रहता है। तो आपको continue apps on other device मतलब आपके पास अगर Samsung फ़ोन है दूसरा और टैबलेट है या फिर Samsung का लैपटॉप है, तो उसमें आप एक डिवाइस से दूसरा डिवाइस में copy text, images, files, videos, मतलब बहुत कुछ आप कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। तो आपके पास अगर दूसरा कोई Samsung का डिवाइस नहीं है, आपके पास सिर्फ Samsung का मोबाइल ही है, तो ये फीचर आपके कोई भी काम का नहीं है। तो इसको आप ऑफ कर दीजिए तो आपका battery भी बचेगा और फ़ोन हीट भी नहीं होगा। तो ये सारा चीज़ बैकग्राउंड में काम करता है। तो इसको आप अगर ऑफ कर देंगे तो आपका जो फ़ोन का रैम है वो खाली रहेगा और ज़्यादा रैम यूज़ नहीं करेगा अपना फ़ोन, तो आपका फ़ोन हीट भी नहीं होगा और उसके साथ साथ battery drain भी नहीं होगा। और यहाँ पर ही आपको एक और फीचर मिलता है मल्टी कंट्रोल का। ये भी मोस्ट ऑफ द पीपल का किसी भी काम का नहीं है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द पीपल के पास मल्टीपल Samsung का डिवाइस नहीं होता है। तो आपके पास अगर सिंगल Samsung का मोबाइल है तो आप इस मल्टी कंट्रोल का फीचर को भी ऑफ कर दीजिए। तो मल्टी कंट्रोल का यूज़ करके भी आप फाइल ट्रांसफ़र वगैरह कर सकते हैं। तो आपके पास अगर मल्टीपल डिवाइस है और आप इस फीचर को यूज़ करते हैं तो आप यूज़ करिए, नहीं तो आप ऑफ कर दीजिए। नेक्स्ट आपको जो सर्विस बताऊंगा वो आप अगर यूज़ करते हैं तो आप उसको ऑन रखिए और आप अगर यूज़ नहीं करते हैं तो आप उसको ऑफ कर दीजिए। ये है digital wellbeing and parental control का सेटिंग। तो आप देख सकते हैं कि आपका जो डिजिटल वेलबींग है ये हर एक फ़ोन में होता है, हर कंपनी का फ़ोन में होता है। आप अगर इस सर्विसेज को यूज़ करके अपना जो फ़ोन का यूसेज है उसको आप ट्रैक करना चाहते हैं, उसको मॉनिटर करना चाहते हैं, तो आप इसको ऑन रखिए, नहीं तो आप इसको ऑफ कर सकते हैं। इसमें आपका battery बचेगा और उसके साथ साथ फ़ोन हीटअप भी नहीं होगा। क्यों? क्योंकि आप अगर यहाँ पे ये जो लाइन्स है इसके ऊपर टैप करेंगे तो आप देख सकते हैं कि आप अपना फ़ोन को किस तरह से यूज़ किए हैं, कब कितना टाइम के लिए आप यूज़ किए हैं, कौन सा ऐप आप कितने टाइम के लिए यूज़ किए हैं, सारा ट्रैक इसमें रहता है। तो ये जो ट्रैकिंग है, इस ट्रैकिंग को करने के लिए आपका फ़ोन का कुछ रिसोर्स इसमें चाहिए होता है। इसमें आपका रैम हमेशा यूज में रहता है। तो आप अगर इसको ऑफ कर देंगे तो ये ट्रैकिंग तो आपका नहीं होगा, बट आपका रैम और battery बचेगा और फ़ोन हीटअप भी नहीं होगा। तो ये सर्विस को आप ऑफ रखें या फिर ऑन रखें, ये आपका मर्जी है। आप अगर इस सर्विस को यूज़ करते हैं और आप अपना मॉनिटरिंग करते हैं अपना डिवाइस का यूसेज को, तो आप इसको ऑन रखिए। तो इसको आपको ऑफ करने के लिए यहाँ पे थ्री डॉट मिलता है, तो इसके ऊपर टैप करके आपको सेटिंग के अंदर जाना है और उसके बाद आपको यूसेज डेटा एक्सेस इसके ऊपर टैप करके इसका सेटिंग के अंदर जाना है और आपको यहाँ पे अलाउ परमिशन इसको आपको ऑफ कर देना है। जैसे कि मैंने बताया कि आप अगर इसको यूज़ करते हैं तो ऑन रखिए, नहीं तो आप ऑफ कर दीजिए। और मैं इसको यूज़ करता हूँ तो मैं इसको ऑन ही रखूँगा। नेक्स्ट जो सेटिंग आपको ऑफ करने बोलूँगा वो आपको हर वक्त इरिटेट भी करता रहता है, तो आप इसके लिए नोटिफिकेशंस के अंदर चले जाइए और आपको ऐप नोटिफिकेशंस के अंदर जाना है। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि आपके डिवाइस में जितना सारा ऐप्स इंस्टॉल्ड है उसका सारा नोटिफिकेशन यहाँ पे ऑन है। तो आप अगर चाहते हैं कि आप ये जो एप्लीकेशन है इसका नोटिफिकेशन ऑफ रखें, जैसे कि गैलेक्सी थीम्स का कोई भी नोटिफिकेशन मुझे ज़रूरत नहीं है तो मैं इसको ऑफ कर दूंगा। और भी जितना सारा आपको अननेसेसरी ऐप्स लगता है, जैसे कि लिंक टू विंडोज़ हो गया, इसका मुझे नोटिफिकेशन ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद इंस्टाग्राम का मुझे नोटिफिकेशन चाहिए। तो आपके डिवाइस में जितना सारा ऐप्स है, आप अगर चाहते हैं कि सारा ऐप्स का नोटिफिकेशन आके आपको डिस्टर्ब ना करे तो आप यहाँ से उसका नोटिफिकेशन इंडिविजुअली ऑफ कर सकते हैं। तो इसमें आपका battery भी बचेगा, मतलब आपका नोटिफिकेशन जब आता है तो आपका फ़ोन का डिस्प्ले ऑन हो जाता है, तो उसमें आपका battery यूज हो जाता है। तो आपको यहाँ पे जितना सारा ऐप्स का नोटिफिकेशन नहीं चाहिए तो आप उसको इंडिविजुअली यहाँ से ऑफ कर दीजिए। और लास्ट में आपको एक फीचर मैं ऑन करने बोलूँगा जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपकी battery के लिए और battery हेल्थ के लिए, क्योंकि ये जो सेटिंग है इसको आप अगर ऑन रखेंगे तो आपका फ़ोन का battery को ये प्रोटेक्ट करता है, उसके साथ साथ आपके battery हेल्थ को भी प्रोटेक्ट करता है, हीटिंग भी मैनेज करता है। और उसके साथ साथ आप अगर रात भर फ़ोन को चार्ज करते हैं उसमें भी आपके फ़ोन को या फिर चार्जर को दोनों को प्रोटेक्ट करता है। तो ये सेटिंग के लिए आपको battery के ऊपर टैप करना है और उसके बाद आपको battery प्रोटेक्शन के ऊपर टैप करना है और आपको इसको ऑन करके यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलता है, बेसिक, एडेप्टिव, मैक्सिमम। तो बेसिक को आप अगर ऑन करके रखेंगे और रात भर के लिए आप अपना फ़ोन को चार्ज के लिए छोड़ देंगे तो आपका फ़ोन 100% चार्ज होगा। उसके बाद आपका फ़ोन का चार्जिंग स्टॉप हो जाएगा। फिर आपका मोबाइल का battery परसेंटेज अगर 95% हो जाएगा तो उसके बाद ये फिर से 100% तक चार्ज करेगा। तो 95% से 100% ये साइकिल होता रहेगा। तो इसमें आपको बेनिफिट क्या मिलेगा कि आपका फ़ोन चार्जिंग के टाइम पे हीट नहीं होगा। तो आप अगर पूरी रात के लिए अपना फ़ोन को चार्जिंग के लिए छोड़ देंगे तो ये सेटिंग आप अगर ऑन रखेंगे तो आपका फ़ोन का battery के ऊपर कोई भी हार्म नहीं आएगा। तो इसको आप डेफिनेटली ऑन रखिए। तो यही था कुछ Samsung फ़ोन का इंपॉर्टेंट हिडन सेटिंग्स जिसको आप अगर ऑफ कर देंगे तो आपका फ़ोन का battery backup भी इंक्रीज होगा, आपका फ़ोन हीट नहीं होगा और उसके साथ साथ आपका कोई भी फीचर भी लॉस नहीं होगा। मतलब आप कोई भी फीचर को यूज़ नहीं कर सकते हैं ऐसा नहीं होगा, बट आपका फ़ोन का battery backup इंक्रीज होगा और उसके साथ साथ हीटिंग भी नहीं होगा। तो इतना ही इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में देना था। See you in the next video.